हेलो और वेल्कम बैक फ्रेंड्स तो डव्लूपी गाइडर और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम वूजोन प्रीमियम प्लगिन की दो एक ऐसी कॉमन सेटिंग्स के बारे में जानेंगे जो कि लोगों को बहुत सारा डाउट आता रहता है और लोग अकसर मुझसे इस प्रॉड़क्त इंपोर्ट कर सकते हैं आम तोर पर आपको कुछ इस तरीके से दिखता होगा वो प्लग इन तो और आप उसे प्लगिन आपनी साइट में इंपोर्ट कि उसको जो Woozone extension है यहां Google Chrome Web Store से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है और यहां पर आप देख सकते हैं Add to Chrome यहां पर बस option आता है उसको बस activate कर दीजे उसके बाद आपको यहां पर Woozone plugin में आ जाना है and Woozone plugin में आने के बाद आपको यहां पर यह option मिल जाता है direct import extension का तो direct import extension में आने के बाद यहां पर आपको अगर उसको activate करना है तो यहां पर activate करने का यह जो extension आपको यहां पर बनता है इसको यहां पर authorized कर देना बस बस अब normally क्या होता था कि अगर आप Amazon से कोई भी product import करते थे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखता था इस तरीके से कि before using this extension you need to authorize the boozone plugin तो हमने चुकि अभी authorize कर रखा है तो हम क्या करेंगे इसको refresh करेंगे refresh करने के बाद अब आप देख सकेंगे कि जो हमारा जो plugin है वो कुछ इस तरीके से आने लगा है और हम यहां से अब इसको अपनी साइट में install कर सकते हैं जो भी हमारा product है तो मैं क्या करूँगा मेरी यहां पे जो मेरी site है jimfreak.com वो मेरी registered है और यहां से मैं उसकी इस वाले particular tab में तीन जो lines आरी है इस पे मैं tap करके यहां से particular category में choose कर सकता हूँ यह जो shoes है वो मुझे किस category में डालना है मैंने यह सारी categories उसमें बना करके रखी हुई है तो इसको मैं क्या गरता हूँ इसको मैं shoes category में डाल देता हूँ shoes category जैसे की यह रही running shoes वाली इसको मैंने डाल दी इसमें इसको मैं यहां से close कर देता हूँ अब चुकि मुझे इंपोर्ट करना है तो मुझे क्या करना है यहां पर बस मुझे tap करना है और यह automatically यह जो product है उठा करके इसको मेरी site पर यह डाल देगा तो इसको मुझे बस यहां पर tap करना है आप यहां पर देख पा रहे हैं कि within a single second इसने यह वाला particular product successfully मेरी site पर डाल दिया है इसको अगर हम product को view करते हैं new tab में जा करके तो आप यहां पर देख पा रहे हैं यह वाला जो product है हमारी site पर publish हो चुका है यह वाली चीज आती है इसको मैं refresh कर देता हूँ चुकि अभी मैं wordpress में login हूँ इस बज़े से यह आ रही होगी आप यहां पर देख पा रहे हैं यह जो particular product है वो हमारी site पर आ चुका है इसका product description जिस तरीके से यह आता है already तो यह हमारी site पर यह वाला particular product आ चुका है तो यह वाली जो problem है वो आपकी solve हो जाती है और जो second problem जो majorly लोगों को आती है वो क्या कि अगर आप किसी भी product का SEO करते हैं suppose हमने यह product अब import कर लिया अब मैंने इसका SEO करना है और इस वाले SEO करने के जब मैं करने बैठता हूँ तो मैं इसका जो product title है वो इसको मैं change कर देता हूँ तो यह जो product title इसको मैंने change कर दिया आप 12 hours या 24 hours के बाद आप देखते हैं कि वापस से यह अपने आप यही rebox man's harmony करके इसमें आ जाता है तो यह वाले product को हम अगर change करना चाहें तो हम किस तरीके से इसको हम रोक सकते हैं यह wooson plugin में हम setting देखते हैं कि जो auto synchronization है इस product title का वो किस तरीके से रोक सकते हैं वापस से आपको यहाँ पे अपने wooson plugin में आ जाना है आप यहाँ पे नीचे scroll down करेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि synchronization tap के अंदर sync settings है यहाँ पे आपको sync settings में आपको tap करना है यहाँ पे आप right में पहले जो column है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो product title है वो already left में है आपका जो product title होगा और product price होगा यहाँ पे right में दोनों चीज़े होगी आपको क्या करना है एक को यहाँ पे ऐसे select करके in fact यह product title को select करके इसको आपको यहाँ से move to left कर देना है इस तरीके से मैं product price को आपको right कर देना है लब right ही में यह रहेगा इसको मत करिएगा left में और जो product title है उसको आपको left में कर देना है and नीचे जा करके यहाँ पे इस setting को आपको save कर देना है इससे क्या होगा जो आप यह synchronize हो जाती थी automatically 12 hours or 24 hours के अंदर हमने इससे क्या करा है synchronization हमने off कर दिया है हमारे title का तो इस particular video में मैं जो आपको whozone की दो settings जो आपको बताने वाला था वो मैंने आपको बता दी है and अब इसके बाद मैं जो मेरा कल मैंने जो video डाला था whozone का free alternative whozone light के उपर उसके बारे में मैं थोड़ा सा comment करना चाहूंगा and जो लोग मेरे video पहले से देख रहे हैं जो भी अभी subscriber है मेरा 151 का subscriber base है और इस particular subscriber base में से बहुत सारे लोगों ने इस particular videos को देखा अब वीडियो को देखा अच्छी बात है कुछ लोगों ने comment भी करा उनको जिनको अच्छी लगी ये कुछ positive comments हैं सारे के सारे in fact in fact एक और यहां पर comment था रजत सर का TechMart Influencer जिनका एक channel है और उनका एक comment था कि मैं misguide कर रहा हूँ अपने इन videos से और इस तरीके का कुछ उन्होंने मतलब की लिखा था उस पर कई सारे मतलब की 15 to 16 comments आये थे हाला कि उस particular comment को मैंने delete नहीं किया उन्होंने खुद delete किया although क्यों किया मुझे नहीं पता रजत सर अगर आप इस video को देख रहे हो तो मेरा यही कहना है कि आपने ऐसा क्यों reaction दिया क्यों video delete किया और आपने अगर मुझे से यह कहा था तो भई उसका पिछे क्या intention था आपका मुझे इस बारे में नहीं पता बट मैं यही जानना चाहरा हूँ अपने videos में कि मैंने लोगों को कहां पे miss guide किया है आप उस particular videos का मैं जो लिंक दीजे और बताइए कि किस particular minute and किस particular second में मैंने वहां पे गलत information दिये and वो video मैं वहां से delete कर दूँगा और इस तरीके की information मैं कोशिश करूँगा कि आगे मैं गलत information अपने viewers को ना दूँ मेरा भी यह intention है कि अगर मैं कोई information दे रहा हूँ तो उस से उस particular बंदे का भला हो और आप videos में आप चुकि यहां पे जो screenshots यहां पे अभी आ रहे हैं आपकी screen के उपर आप वहां पे देख सकते हैं कि रज़त सर का जो comment था वो exist करता था अभी कुछ 2-3 गंटे पहले तक जब से मैं अभी यह video बना रहा हूँ जो मैं भी video shoot कर रहा हूँ वहां पे यह particular comment अभी exist करता था बट अभी पता नहीं I don't know उन्होंने क्यों delete किया उनका पिछे इस चीज़ का क्या motive था comments को delete करने का maybe वो यह वो ही बता सकते हैं उन्होंने क्यों किया और जैसा कि आप इस particular screenshot में देख सकते हो कि इस अभी यहां पे 96 जब मेरे views थे और उसमें 13 17 हमारे likes आये थे इसमें और 3 dislikes आये थे पर जब हमारे अभी यह particular आप यहां पे आप अभी देख पारे हो यह मैंने incognito mode में भी live खोल रखका है अभी इस particular views वीडियो पे 136 views हैं और यहां पे आप देख पारे हैं कि 17 likes और 16 dislikes at a stretch मतलब 13 13 dislikes at a stretch बढ़ चुके हैं तो मैं यहां पे यही कहना चाहूँगा कि यहां पे मेरे चैनल पे जो भी यह black hat tricks को अपनाने की कोशिश कर रहा है मुझे इससे देखिए इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता अगर आप मेरी वीडियो को down rank भी करा देते हो but यह majorly बहुत short time के लिए है क्योंकि मैं believe करता हूँ कि अगर मेरे content में dumb है तो वो ज़रूर एक ना एक दिन viral होगा और लोगों को पसंद आएगा तो basically इस channel में आपको solid ही content आने वाला है आज के बाद videos में 100% solid आपको with live proof एक एक चीज मैं आपको करके दिखाऊंगा कुछ भी अगर मैं डालूँगा आपने ये वाला particular अगर video मेरा देखा होगा इसमें भी मैंने आपको live proof करके दिखा दिया है कि आप किस तरीके से free plugin से आप जो products हैं वो आप import कर सकते हैं and आपके 49 dollars literally मैं बचवार हूँ आपको इसको खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है तो black head techniques और tricks जो भी यहाँ पर जो भी कर रहा है उसे ये बहुत ही देखिए short term के लिए है और इतना जादा मुझे इस पर फर्क नहीं पड़ता है और इसके बाद मैं यह clarify करना चाहूंगा अपने जितने भी viewers है या जो भी इस particular वीडियो को या आगे जो भी मेरे वीडियो देखेंगे कि अगर आप कोई भी वीडियो देख रहे हैं आप comment करने से पहले उस particular वीडियो को आप full वीडियो watch करें देखिए कि आप कोई भी आपका maybe उस जो आपके मन में question उतरा है वो question उस particular वीडियो में maybe वो solve हो जाए और उसके बाद आप जब वीडियो खतम हो जाए अगर maybe उस particular वीडियो में आपका जो question है उससे कुछ different है या उसमे solve नहीं किया गया तब आप पूछिए comments में in fact मेरे comments में आपको replies 100% आएगा maybe अगर ये channel grow हो गया तो ये channel grow होने के बाद भी आपके पास reply 100% आना है इसकी मैं guarantee आज देता हूँ आप connect कर सकते हैं कैसे भी मेरे साथ नीचे description में बहुत सारे links आप से मेरे से connect होने के दिये हैं Instagram के तुरू Facebook के तुरू Facebook का मैंने इसका WP Guider का मैंने page बना के रखा है group बना के रखा है आपको जहां पे connect होना है group पे आप join हो जाईए या Instagram पे मेरे साथ join हो जाईए वहाँ पे मुझसे पूछिए doubts पूछिए और मैं ये उससे क्या होगा कि एक miscommunication होगा जैसे कि last video में अगर आपने पढ़ा होगा कल के जो मैंने कल video डाला था उसमें जो comments में मेरे और रजट सर के बीच में miscommunication हुआ उस बारे में मैं यही कहना चाहूँगा कि आपका जो भी doubt है वो अगर मेरे वीडियो से related है मैंने कुछ अगर उसमें बताई हुई चीज आपको नहीं clear हो रही है तो मुझ से आप पूछिए क्योंकि रजट सर आपना business अपनी agency भी समालते हैं तो वो थोड़ा ज़ादा busy रहते हैं और आप अगर भाई किसी का भी doubt है वो ही मैं simple से कहना चाहता हूँ कि अगर मेरे वीडियो का doubt है तो आप मेरे से पूछिए उनके वीडियो का doubt है तो आप उस particular बंदे से पूछिए जिसका भी वीडियो का है इससे क्या होगा कि वो जिस वीडियो जो भी वीडियो creator है वो जादा अच्छा आपका doubt clarify कर पाएगा क्योंकि वो उसने create किया है content तो यही एक इस particular वीडियो को बनाने का एक motive था यही एक updation आप लोगों को देना था और आप लोगों तक ये बात पहुचानी थी maybe अब ऐसा नहीं होगा कि ऐसा communication नहीं होगा आप लोगों को अगर doubt है कुछ तो आप directly मुझसे पूचेंगे and मैं उसका आपको instant solution दे दूगा तो that's it इस वीडियो के लिए इतना ही hope so आप लोगों को पसंद आई होगी thank you so much friends